नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel exam update with Guruji YouTube channel पर। दोस्तों, यदि आप हमारे YouTube channel पर पहली बार हैं या वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन कर देना, जिससे कि हमारी कोई भी न्यू वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बिना समय बर्बाद किए बिना आज की वीडियो को शुरू करते हैं। MCC NEET UG counselling 2024 round 3 counselling schedule संशोधित 12 अक्टूबर को आवंटन। NEET यूजी काउंसलिंग 2024 MCC ने राउंड वन दो के उम्मीदवारों को इस्तीफे की सुविधा प्रदान की और पीडब्ल्यूडी पोर्टल को फिर से खोल दिया। NEET के लिए सर्वाधिक स्कोरिंग अवधारणाएं। यह ई बुक NEET परीक्षाओं के लिए एक मूल्यवान अध्ययन मार्गदर्शिका के रूप में कार्य करती है, जिसे विशेष रूप से हाल के परिवर्तनों और NEET परीक्षा से कुछ विषयों को हटाए जाने के मद्देनजर छात्रों की सहायता के लिए तैयार किया गया है। नई Delhi medical counselling committee MCC ने उम्मीदवारों और बिहार काउंसलिंग प्राधिकरण से प्राप्त अनुरोधों के बाद राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा स्नातक NEET यूजी काउंसलिंग 2024 के कार्यक्रम में संशोधन किया है। संशोधित तिथियों के अनुसार विकल्प भरने की अंतिम तिथि 11 अक्टूबर तक बढ़ा दी गई है और सीट आवंटन परिणाम की घोषणा 12 अक्टूबर के लिए पुनर्निर्धारित की गई है। समिति ने उन छात्रों को त्याग पत्र देने की सुविधा भी प्रदान की है जिन्हें पिछले राउंड में सीटें आवंटित की गई थीं। MCC ने एक आधिकारिक अधिसूचना में कहा, यह सभी उम्मीदवारों की जानकारी के लिए है कि काउंसलिंग प्राधिकरण बिहार उम्मीदवारों से प्राप्त विभिन्न अनुरोधों के कारण सक्षम प्राधिकारी ने यूजी काउंसलिंग के round 3 के कार्यक्रम को आगे बढ़ाने का फैसला किया है और साथ ही उन उम्मीदवारों को त्याग पत्र देने की सुविधा भी प्रदान की है जिन्हें बिहार राज्य काउंसलिंग के राउंड टू के माध्यम से सीटें आवंटित की गई हैं। मेडिकल अभ्यर्थी जो MBBS, BDS काउंसलिंग के पहले या दूसरे राउंड में उन्हें आवंटित अपनी सीट छोड़ना चाहते हैं, वे 10 अक्टूबर को दोपहर एक बजे से पहले इस्तीफा दे सकते हैं। राउंड वन के अभ्यर्थी जो राउंड दो में अपग्रेड नहीं हुए हैं, वे इस्तीफे की निर्धारित समय सीमा के भीतर बिना सुरक्षा जमा राशि जब्त किए अपनी सीट से इस्तीफा दे सकते हैं। दूसरे चरण के नए आवंटित उम्मीदवार जो अपनी सीट पर शामिल हो गए हैं लेकिन अब त्यागपत्र देना चाहते हैं, साथ ही वे उम्मीदवार जो दूसरे चरण में अपग्रेड हुए हैं और अपग्रेड की गई सीट पर शामिल हो गए हैं लेकिन अब त्यागपत्र देना चाहते हैं, त्यागपत्र देने के निर्धारित समय के भीतर सुरक्षा जमा राशि जब्त करके अपनी सीट छोड़ सकते हैं। ऐसे सभी छात्रों को अपनी सीट से इस्तीफा देने के लिए आवंटित कॉलेज में शारीरिक रूप से।
रिपोर्ट करना होगा। एमसीसी ने छात्रों को यह सुनिश्चित करने की सलाह दी है कि उनका त्यागपत्र आवंटित कॉलेज द्वारा ऑनलाइन एमसीसी द्वारा प्रदान किए गए पोर्टल के माध्यम से तैयार किया गया है। ऐसा न करने पर त्यागपत्र को अमान्य माना जाएगा। इसके अलावा काउंसलिंग अथॉरिटी ने पीडब्ल्यूडी पोर्टल को भी फिर से खोल दिया है। यह आज दोपहर 12 बजे तक उपलब्ध रहेगा। MCC NEET यूजी काउंसलिंग 2024 संशोधित कार्यक्रम। यहाँ तीसरे राउंड की काउंसलिंग का संशोधित कार्यक्रम दिया गया है। आयोजन खजूर विकल्प भरना और लॉक करना 11 अक्टूबर 2024 तक सुबह 9 बजे तक। चॉइस लॉकिंग 10 अक्टूबर रात 9 बजे से 11 अक्टूबर सुबह 9 बजे तक उपलब्ध रहेगी। सीट आवंटन की प्रक्रिया 11 अक्टूबर 2024, सीट आवंटन परिणाम 12 अक्टूबर 2024, Reporting 14 अक्टूबर 2024 से 19 अक्टूबर 2024 तक।
का दे।